तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम चार अहम मुद्दे पर बात करेंगे जो चारों अहम होगी। पहला है, ध्यान दीजिए, क्या बस गाड़ी सभी लोकल ट्रेनें पहले की तरह चलने की इजाज़त कब से मिलेगी? दूसरा, क्या स्कूल कॉलेज कोचिंग कब से खुलेगी? तीसरा है, कोरोना की तीसरी लहर कितनी खतरनाक होने वाली है, इससे पहले आपको वैक्सीन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? चौथा, बोर्ड परीक्षा 10वीं 12वीं की परीक्षा रद्द होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इसके बारे में मैं डिटेल बाय डिटेल बताऊंगा। तो इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें, क्योंकि कोई भी वीडियो मैं सबसे पहले देने की कोशिश करूंगा। पहला था, बस गाड़ी सभी लोकल ट्रेनों को चलने की इजाज़त मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? बिल्कुल मिलनी चाहिए। हाँ, इतना ज़रूरी है कि आप अपने से सतर्कता और सावधानियां बरतनी चाहिए, एक दूसरे से दूरी बनाकर रहना चाहिए। कभी भी सफ़र करते वक्त हमेशा मास्क का प्रयोग करना चाहिए, नहीं तो अगर ऐसा ही स्थिति रहेंगे तो देश की आर्थिक स्थिति पर बुरा असर पड़ेंगे। दूसरा है, ध्यान दीजिए, ये आपके लिए बहुत ही टर्निंग पॉइंट साबित होंगे। स्कूल कॉलेज कोचिंग कब से खुलेंगे, ये था, ठीक है। स्कूल कॉलेज कोचिंग खुलने की प्राथमिकता जल्द ही मिल जाएगी, क्योंकि अभी अभी अपडेट आई है कि पहले की तुलना, जैसे पहले 8 बजे से 2 बजे तक क्लास होती थी, लेकिन अब नहीं, 8 बजे से 3 बजे तक क्लास होगी। अगर 9 बजे क्लास लगेगी तो 4 बजे तक चलेगी, यानी एक एक घंटा बढ़ाया जाएगा। 7 घंटे की पढ़ाई होगी और शनिवार को फुल घंटे की पढ़ाई होगी, जो सूत्रों के हवाले से अभी अभी अपडेट आई है। तीसरा है, ध्यान दीजिए, कोरोना की तीसरी लहर कितनी खतरनाक होगी, इसकी तैयारियां तो बिल्कुल हम लोग और सरकार से मिलकर कर चुके हैं। इससे पहले आपको वैक्सीन लेना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वैक्सीन लेने वाले की केसेस की संख्या काफ़ी कम आती है। तीस चौथा था, ध्यान दीजिए, बोर्ड परीक्षा 10वीं और 12वीं की परीक्षा बिल्कुल रद्द कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं बच्चे, उनमें से किसी एक को भी अगर पॉजिटिव आ गया तो क्या होगा? अगर लेना भी है तो कड़ी व्यवस्था के साथ होम सेंटर पर ही एग्ज़ाम लेनी चाहिए, जो वो संभव है। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वैक्सीन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, बोर्ड परीक्षा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब आपको इच्छा चैनल को सब्सक्राइब करना है या नहीं करना, अगर कर देते हैं तो सबसे पहले आपको अपडेट तो मिल ही जाएगी और आपको अदर चैनल देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।